Hello guys, welcome to EasyFi presents crypto news. Hashtag DoMoreWithDeFi. दोस्तों, क्या आप भी एक क्रिप्टो करेंसी ट्रेडर हैं? अगर हाँ, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज हम लेकर आए हैं आपके लिए क्रिप्टो की दुनिया से कुछ नए अपडेट्स। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले तो हम आपको बताएंगे इंडिया के बिगेस्ट बैंक्स के लिए गए नए डिसीजन के बारे में। फिर हम आपको बताएंगे 2020 में हुए डेटा ब्रीच यानी कि डेटा चोरी होने की वजह से इस साल में उसका नुकसान होता दिख रहा है, उसके बारे में। अब हमारी लास्ट न्यूज होगी shiba inu coin के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। इंडिया के मोस्टली सभी मेजर बैंक्स एक साथ होकर एक बड़ा डिसीजन लेने की सोच रहे हैं। ये डिसीजन लिया जा रहा है ट्रेडिशनल बैंकिंग की एक सेंट्रल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, जो है processing of letters of credit, GST invoices और ई वे बिल्स। इंडिया की largest public sector bank SBI यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और इन्हीं के साथ ICICI bank, Kotak Mahindra, Axis bank और 11 और बैंक्स इकट्ठा होकर एक नई कंपनी फॉर्म करेंगे। इस कंपनी का नाम होगा IBBIC यानी कि Indian banks blockchain infrastructure company private limited, जो कि इस बड़े बैंकिंग ट्रांसफॉर्मेशन को एक डायरेक्शन देगी। ये डिसीजन बैंक्स को काफी हेल्प करेगा। इससे पेपर वर्क एलिमिनेट हो जाएगा, ट्रांजैक्शंस का प्रोसेसिंग टाइम रिड्यूस हो जाएगा और एक बेटर और सिक्योर एनवायरनमेंट भी फॉर्म होगा। इससे MSMEs यानी कि medium and small scale enterprises को भी बेनिफिट होगा। दोस्तों, हम आपको बता दें कि लेटर ऑफ क्रेडिट वो लेटर्स होते हैं जो बैंक्स प्रोवाइड करते हैं। इनमें बैंक्स ये गारंटी देते हैं कि हर बायर सेलर को गिवन टाइम पर पूरी पेमेंट करेगा। फिलहाल जो इन लेटर्स के बनने की प्रोसेस है वो काफी टाइम कंज्यूमिंग और रिस्की है। बैंक्स का ये मानना है कि Blockchain के आ जाने से ये इश्यूज खत्म हो जाएंगे। आरबीएल बैंक्स के head of products and transactions ने अपनी स्टेटमेंट में ये कहा है कि जो डोमेस्टिक लेटर की डिस्बर्समेंट प्रोसेस है उसमें 4 टू 5 डेज लग जाते हैं, वो अब सिर्फ 4 आवर्स में हो सकती है इस सिस्टम के आ जाने से। ये नया सिस्टम इसी ईयर के अंदर अंदर लाइव हो जाएगा और हर बैंक के पास 6.66% की इक्वल स्टेक होल्डरशिप होगी। ये सिस्टम एक्टिव होने के बाद भी फ्यूचर में आने वाले नए बैंक्स के लिए ओपन रहेगा। बिजनेस इंसाइडर ने ये कहा है कि जहां एक तरफ अथॉरिटीज वर्चुअल करेंसी को लाने के तरीके ढूंढ रही हैं, वहीं दूसरी तरफ बैंक्स ये टेक्नोलॉजी को अपनाकर इंडस्ट्री की तरफ अपना अगला कदम बढ़ा रहे हैं।
अमेरिकन लेंडर स्टैंडर्ड चार्टर्ड इस सिस्टम की एक अकेली इंटरनेशनल स्टेक होल्डर है। ये सिस्टम इंफोसिस फिनाकल कनेक्ट के ऊपर बेस्ड होगा। ये भी एक Blockchain बेस्ड प्लेटफॉर्म है जो इनेबल करता है डिजिटाइजेशन और ट्रेड रिलेटेड फाइनेंस प्रोसेस की ऑटोमेशन। दोस्तों, अब आते हैं हमारी अगली न्यूज़ पर। सबसे पहले तो हम आपको ये बताते हैं कि पिछले साल यानी कि जुलाई 2020 में लेजर नाम की कंपनी ने ये पब्लिकली रिवील किया था कि एक डेटा ब्रीच हो जाने से उनके कस्टमर्स की इंफॉर्मेशन कॉम्प्रोमाइज हो चुकी है। उस टाइम पर टोटल एस्टिमेट के हिसाब से करीब 9500 कस्टमर्स इस हैक से अफेक्ट हुए थे। इससे कुछ मंथ्स बाद ही कॉइन डेस्क ने कुछ फाइजिंग अटेम्प्ट्स होने की इंफॉर्मेशन दी थी। उन्होंने बताया कि हैकर्स लेजर की ऑफिशियल कॉरेस्पॉन्डेंस और ईमेल्स मिमिक कर कस्टमर्स को ट्रिक कर रहे हैं। दिसंबर में ये पता चला कि 9500 से कहीं ज्यादा कस्टमर्स अफेक्ट हुए हैं इस हैक से। ये न्यूज सामने आई कि एक डेटा डंप एक्सपोज होने पर करीब 1 मिलियन ईमेल एड्रेसेस और 2,72,000 नेम्स, मेल एड्रेसेस और फोन नंबर्स सामने आए। ये उन्हीं लोगों की डिटेल्स थी जिन्होंने लेजर डिवाइसेस ऑर्डर किए थे जिनमें क्रिप्टो करेंसी वॉलेट्स के प्राइवेट कीज स्टोर किए जाते थे। अब आते हैं इस साल पर। स्कैमर्स अब उन्हीं सारे कस्टमर्स को फेक हार्डवेयर वॉलेट्स बेच रहे हैं। ये वॉलेट्स डिजाइन किए गए हैं यूजर्स की वर्चुअल करेंसी स्टील करने के लिए। ये स्कैम काफी एम्बिशियस होता नजर आ रहा है। पहले 2021 मई में स्कैमर्स ने एडिशनल हार्डवेयर को लेजर नैनो वॉलेट की हाउसिंग के साथ जोड़कर लेजर नैनो बॉक्स बनाने की कोशिश की। थर्सडे को आई लेजर ब्लॉग पोस्ट में स्कैम को समझाया गया है। कंपनी बताती है कि बॉक्स में एक फेक लेटर है जिसमें लिखा है कि कस्टमर्स को अपना एग्जिस्टिंग हार्डवेयर वॉलेट सिक्योर करने के लिए उसे रिप्लेस कर देना चाहिए। कंपनी ने यह बताया है कि ये न्यूज़ एक स्कैम है और लेजर नैनो भी फेक है। लेजर के chief information security officer Matt Johnson ने यह कहा है कि वो अवेयर है इन स्कैम्स के बारे में और उन्होंने इन्हें अपनी ऑनगोइंग मैलिशियस अटैक्स की लिस्ट में भी इंक्लूड कर लिया है। जॉनसन का ये कहना है कि वो सब चाहते हैं कि सभी कस्टमर्स इस स्कैम से अवेयर रहें और लेजर सपोर्ट टीम को भी कॉन्टैक्ट करें। लेजर कंपनी ने ये कंफर्मेशन दी है कि वो अपनी तरफ से ना तो कभी कस्टमर्स से उनका 24 वर्ड रिकवरी फ्रेज मांगेंगे और ना ही कभी यूजर्स की कंसेंट के बिना उन्हें ईमेल्स भेजेंगे। अब हम आते हैं हमारी तीसरी न्यूज़ पर। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको हमारी पहले की वीडियोस में बताया था कि Shib Coin अब कॉइन बेस पर लिस्ट हो जाएगा, पर दोस्तों कॉइन बेस एक्सचेंज ने ट्यूसडे को ही ये अनाउंस कर दिया है कि अब ये लिस्टिंग डिले होगी। कॉइन बेस एक्सचेंज कुछ टेक्निकल इश्यूज फेस कर रही है, जिस वजह से वो अभी शिबू कॉइन को लिस्ट नहीं कर सकते। एक्सचेंज ने इस कॉइन के डिपॉजिट्स अब डिसेबल कर दिए हैं, पर विड्रॉल्स अभी भी अवेलेबल हैं। इस इंसिडेंट के बाद Shib Coin का प्राइस 24 आवर्स में ही 12% से डाउन चला गया। डीक्रिप्ट न्यूज का ये कहना है कि वो shiba inu और कॉइन बेस दोनों से ये क्वेश्चन कर रही है कि आखिर कब ये कॉइन इस एक्सचेंज पर दोबारा आएगी और अपना कमाल दिखाना शुरू करेगी।
आज के इस वीडियो में बस इतना ही। व्यूअर्स, हम आपको अवेयर कर देना चाहते हैं कि Finstreet के चैनल पर हम आपको इन्वेस्टमेंट्स या उनसे रिलेटेड कोई भी एडवाइस नहीं देते हैं। तो अगर आपको कमेंट सेक्शन में हमारा चैनल का नेम यूज़ करके ऐसी कोई भी एडवाइस दी जाती है तो प्लीज़ उसे ना माने, क्योंकि वो फेक होगी और हम नहीं चाहेंगे कि इस वजह से आपका कोई भी नुकसान हो। व्यूअर्स, हम आपको बता दें कि Finstreet के फाउंडर मिस्टर बंधुल बंसल ने अपने 10 साल के एक्सपीरियंस को दो कोर्सेज में कंबाइन करके हमारी वेबसाइट पर अपलोड किया है। तो अगर आप भी क्रिप्टो करेंसी को लेकर अपनी नॉलेज बढ़ाना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पर जाइए और हमारे कोर्सेज क्रिप्टो नेक्स्ट और क्रिप्टो नाइट को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप वेरियस क्रिप्टो करेंसीज के प्राइसेस को कंपेयर करके आर्बिट्राज ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो हमारी बनाई गई वेबसाइट होडल इन्फो को विजिट कीजिए, जहां पे आप किसी भी क्रिप्टो करेंसी के प्राइस को अलग-अलग एक्सचेंजेस पर जाकर कंपेयर कर सकते हैं। व्यूअर्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और बेनिफिशियल लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and please hit the bell icon ताकि हम जब भी ऐसा कोई नया एजुकेशनल कंटेंट लेकर आए तो वो सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप उसका पूरा फायदा उठा सकें। Thank you for watching.